हेलो एवरीवन, मैं Sanchita Jain Magnet Brains Hindi medium channel पर आप सभी का स्वागत करती हूं। इतिहास के प्रमुख व्यक्तित्व की सीरीज में आज अपन बात करने वाले हैं लौह पुरुष sardar vallabhbhai patel के बारे में। जी हां, आज अपन बात करेंगे sardar vallabhbhai patel के बारे में, जो कि इतिहास की, भारतीय इतिहास की एक महान हस्ती के रूप में जाने जाते हैं। तो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आज की सीरीज को जल्दी से जल्दी और ज्यादा से ज्यादा लाइक कर दें और शेयर भी कर दें। तो चलिए जानते हैं इनके बारे में। देखें, सबसे पहले हम बात करेंगे इनके जन्म की। 31 अक्टूबर 1875 का वो दिन था जब नाडियाड में sardar vallabhbhai patel का जन्म हुआ था, जिसे पहले, जो कि पहले बंबई प्रेसिडेंसी के अंतर्गत आता था और ब्रिटिश भारत के अंतर्गत आता था। vallabhbhai झावेर भाई patel, vallabhbhai झावेर भाई patel भारत के एक स्वतंत्रता सेनानी, अधिवक्ता यानी कि वकील और राजनेता भी थे। ये तो बात हो गई इनके बारे में कि इन्हें कौन-कौन सी उपाधियों से नवाजा गया था। उसके बाद देखें तो उन्हें लोग sardar patel के नाम से जानते हैं। जी हाँ, जनरली अपन बात करें तो जब आम बोलचाल की भाषा में अपन बात करते हैं तो इन्हें हम सिर्फ sardar patel के नाम से जानते हैं, जबकि इनका पूरा नाम क्या था? sardar vallabhbhai patel या vallabhbhai झावेर भाई patel. क्लियर? ये बात हो गई इनकी बेसिक इंफॉर्मेशन की। उसके बाद बात करते हैं sardar vallabhbhai patel के द्वारा किए गए प्रमुख कार्यों की। तो उन्होंने भारत के पहले उप प्रधानमंत्री के रूप में काम किया था। सबसे इंपॉर्टेंट बात है ये। जी हाँ, आपसे पूछा जाए कि भारत के पहले उप प्रधानमंत्री कौन थे, प्रधानमंत्री नहीं, भारत के पहले उप प्रधानमंत्री कौन थे, तो आप क्या लिखेंगे? sardar vallabhbhai patel. उसके बाद देखें तो वे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के एक वरिष्ठ नेता थे जिन्होंने भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। और स्वतंत्र भारत में सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आने वाला है भाई, ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा। स्वतंत्र भारत में जब भारत आजाद हो गया था, भारत की आजादी के बाद स्वतंत्र भारत में देशी रियासतों के एकीकरण की महान चुनौती जो आई थी कि भाई देसी रियासतों का एकीकरण कैसे किया जाए, भारत को एक कैसे किया जाए, तो ये काम किसने किया था? sardar vallabhbhai patel ने ही ये काम किया था। बात करें 1947 के भारत पाकिस्तान युद्ध के दौरान गृह मंत्री के रूप में भी इन्होंने कार्य किया था। ये बात हो गई। <laughs> उसके बाद देखें स्वतंत्रता आंदोलन में sardar patel का सबसे पहला और सबसे बड़ा योगदान कब था? जब स्वतंत्रता संग्राम चल रहा था, जब आजादी के लिए कई आंदोलन चल रहे थे, तो गांधी जी ने एक आंदोलन चलाया था 1918 में, खेड़ा सत्याग्रह। इसमें sardar patel का बहुत महत्वपूर्ण योगदान था। जी हाँ, उसके बाद देखें, बारदोली सत्याग्रह में इन्होंने हिस्सा लिया था। भारतीय स्वाधीनता संग्राम के दौरान वर्ष 1928 में गुजरात में एक किसान आंदोलन हुआ था जिसे बारदोली सत्याग्रह के नाम से जाना जाता है और जिसका नेतृत्व किसने किया था? जिसका नेतृत्व sardar vallabhbhai patel ने ही किया था। और 1928 तक की बात करें, कब तक की बात करें, 1928 तक की बात करें तो 1928 तक vallabhbhai patel को सिर्फ vallabhbhai patel के नाम से जाना जाता था, इनके नाम के आगे सरदार नहीं था। लेकिन जब बारदोली सत्याग्रह हुआ, जो कि एक प्रमुख किसान आंदोलन था, तो इस आंदोलन के सफल होने के बाद बारदोली की महिलाओं ने vallabhbhai patel को सरदार की उपाधि दी थी और उसके बाद से ही इनको sardar vallabhbhai patel कहा जाने लगा था। क्लियर हो गई बात कि इन्हें सरदार की उपाधि कब दी गई थी, क्यों दी गई थी और कब से इनके नाम के आगे सरदार जोड़ा जाने लगा था। अब देखें, बात करते हैं statue of unity के बारे में। जी हाँ, अभी तो बात करी अपन ने sardar vallabhbhai patel की पुरानी बातों की बात करी, अब नई बातों की बात करते हैं। statue of unity की बात करते हैं तो sardar vallabhbhai patel की याद में statue of unity की स्थापना भारत में करी गई है। और ये स्टैच्यू कितना ऊंचा है भैया? ये स्टैच्यू है 240 मीटर ऊंचा है, जिसमें अंठावन मीटर का तो आधार ही है, बेस जो है वो अंठावन मीटर का है। उसके बाद उसके ऊपर एक सौ बयासी मीटर की प्रतिमा इनकी बनाई गई है, जो कि आप यहाँ पर देख रहे होंगे। ये जो आधार है, यहाँ तक का जो आधार है जिसकी ऊंचाई है अंठावन मीटर, और उसके बाद यहां से यहां तक जो इनका स्टैच्यू है, जो मूर्ति है, उसकी ऊंचाई कितनी है? उसकी ऊंचाई है एक सौ बयासी मीटर। ऑलराइट, इस तरीके से टोटल इसकी ऊंचाई कितनी है? 240 मीटर ऊंची है। और यहाँ लौह से निर्मित sardar vallabhbhai patel की एक विशाल प्रतिमा लगाने का निश्चय किया गया था और वर्तमान में वो प्रतिमा लगा दी भी गई है। अतः इस स्मारक का नाम क्या रखा गया है? एकता की मूर्ति रखा गया है, statue of unity रखा गया है। क्यों? क्योंकि क्योंकि आजादी के बाद स्वतंत्र भारत में देसी रियासतों के एकीकरण की जो समस्या सामने आई थी, उस चुनौती का सफलतापूर्वक सामना किसने किया था? sardar vallabhbhai patel ने किया था। और देशी रियासतों का एकीकरण sardar vallabhbhai patel ने ही किया था और भारत को एक बनाया था। इसीलिए इसीलिए इस स्टैच्यू का या इस मूर्ति का नाम क्या रखा गया है? statue of unity, एकता की मूर्ति। और 31 अक्टूबर की बात करते हैं, 31 अक्टूबर की बात करते हैं तो 31 अक्टूबर को इन्हीं की याद में <laughs> क्या मनाया जाता है? एकता दिवस मनाया जाता है। कितनी तारीख को? 31 अक्टूबर को।
एकता दिवस इनकी जन्म जयंती के दिन मनाया जाता है। राष्ट्रीय एकता दिवस, राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो ये बात हो गई statue of unity के बारे में। और ये प्रतिमा जो है एक छोटे चट्टानी द्वीप साधु बेट पर स्थापित करी गई है, जो कि कहाँ स्थित है? अब ये statue of unity कहाँ स्थित है, ये साधु बेट द्वीप कहाँ पर स्थित है? केवड़िया में सरदार सरोवर बांध के सामने नर्मदा नदी के बीच गुजरात में ये स्टैच्यू बनाया गया है। अब इनकी मृत्यु की बात करें तो इनकी मृत्यु हुई थी 15 दिसंबर 1950 को बॉम्बे में हुई थी, तब इनकी उम्र 75 वर्ष हुआ करती थी। तो ये रही जानकारी भारत के लौह पुरुष, भारत के देसी रियासतों के एकीकरण के कर्ता धर्ता, एकता की मूर्ति के प्रतीक sardar vallabhbhai patel के बारे में। उम्मीद है कि सारी जानकारी आपको पसंद आई होगी और सारी इंफॉर्मेशन आपको एक एक पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो अगर अभी तक आपने इतिहास के प्रमुख व्यक्तित्व की सीरीज के बाकी के सारे वीडियोस नहीं देखे हैं तो फटाफट से जाइए और बाकी के सारे वीडियोस भी आप देख लीजिए। अगर आप हमारे डेली के लाइव सेशन, रिकॉर्डेड सेशन से जुड़ना चाहते हैं, सारी चीजें उपलब्ध हैं Magnet Brains के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। Magnet Brains इंडिया का number one hundred percent free online education platform है। ई बुक्स और ई नोट्स की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी है, वहां से आप अवेल कर सकते हैं। हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज भी हैं और इतने सारे कोर्सेज एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ एकदम फ्री में उपलब्ध कराए जाते हैं। जी हाँ, और Magnet Brains यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और टेलीग्राम पर भी उपलब्ध है। आप हमें वहां भी फॉलो कर सकते हैं, वहां से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। आज की इस सीरीज को आप सभी को ज्यादा से ज्यादा लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.